किसान भाइयों, गन्ने की खेत में दो कीटों का बहुत ही ज़्यादा अटैक देखने को मिलता है, जो फसल को बर्बाद कर देती हैं। इसमें जो पहला कीट आता है किसान भाइयों, वो टॉप बोरर आता है और जो दूसरा कीट होता है pyrilla कीट। तो इन कीटों के बारे में आज की वीडियो में हम डिटेल जानकारी देने वाले हैं। तो किसान भाइयों, वीडियो शुरू होने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास ही बेल आइकन घंटे को भी ऑन कर दें, जिससे आने वाली हमारी नई वीडियो का अपडेट आपको फटाफट मिलती रहे। किसान भाइयों, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, जिससे आपको एक नई जानकारी और सटीक जानकारी मिल सके। नमस्कार मेरे दोस्तों, मैं अजय वर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने फार्मिंग चैनल krishi pradhan bharat में। किसान भाइयों, जब आप अपने गन्ने के खेत में जाएंगे, चाहे बवारी का गन्ना हो चाहे पेड़ी का गन्ना हो, जिस प्रकार से खेत में बड़ा गन्ना हो किसान भाइयों, बहुत छोटा प्लाट ना हो गन्ने का, तो आप देखेंगे कि उसमें जाएंगे तो एक बहुत तेज़ी से उसमें कीट उड़ता है जो बादामी कलर का होता है किसान भाइयों। या फिर जब आप अपने खेत में सुबह या शाम में जाएंगे तो एक चांदी कलर का, मतलब सफ़ेद कलर का एक कीड़ा उड़ता है। आप देख सकते हैं बादामी कलर का भी आपको एक कीड़ा यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। ये कीड़े बहुत तेज़ी से उड़ते हैं जब आप अपने खेत में जाते हैं बहुत संख्या में। और या फिर एक दूसरा जो हम अभी आपको कीट बता रहे हैं बादामी कलर का, तो ये सब कीट बहुत ही नुकसान पहुंचाते हैं। किसान भाइयों, इन सब कीटों का नुकसान पहुंचाने का तरीका अलग-अलग है, जो हम आगे जानने वाले। दोस्तों, ये जो चांदी कलर का, वाइट कलर का जो कीट होता है, इसे हम टॉप बोरर कीट बोलते हैं। और ये जो कीट होता है किसान भाइयों, ये कैसे नुकसान पहुंचाता है हमारे प्लांट को। किसान भाइयों, ये जो होता है कीट हमारे पौधे पर आता है, बैठता है और सुबह में हमारे सुबह में किसान भाइयों ये हमारे पौधे पर अपने अंडे को देता है। और अंडा देने के बाद इसके जो लार, जब वो अंडा फूटता है उसके जो लार्वे निकलते हैं वो हमारे पौधे में चले जाते हैं। और क्या होता है, हमारे गन्ने के जो टॉप होते हैं, मतलब ये जो टॉप के जो गन्ने, मतलब ये सीख होता है, इसी को ये टारगेट करते हैं। किसान भाइयों, ये जो टॉप का जो गोफ होता है ये इनको सुखा देती हैं, इससे हमारा प्लांट रोगग्रसित हो जाता है। और जब आप खुद सोचिए, जब यहाँ से सूख जाएगा तो पौधा कहाँ बढ़ेगा। तो किसान भाइयों, इसे कंट्रोल करने का जो तरीका होता है कि शुरुआत में ही आप अपने खेत में कोराजन का स्प्रे कर दें, या अगर प्रकोप ज़्यादा हो गए हैं तो आप पत, या फिर आप अपने उस प्लांट को काट करके अपने खेत से निकाल दीजिए। किसान भाइयों, अगर आपके खेत में टॉप बोरर लगा हुआ है, अगर आप इसका डिटेल वीडियो पाना चाह रहे हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, या फिर हमारे चैनल पे जा करके आप टॉप बोरर के बारे में एक डिटेल जानकारी ले सकते हैं। आप इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे आते हैं, क्या साइकिल होती है, इन सभी की पूरी जानकारी हमारे वीडियो में बनी है। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम संक्षिप्त में बात करेंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं जो pyrilla होता है। pyrilla को हम बादामी कलर का तितली भी बोलते हैं। आप, हमने आपको दिखाया भी, आप देख के जान भी गए होंगे ये किस तरीके से दिखता है।
और ये बहुत तेज़ी से फुदकता है दोस्तों। और इस ये जो हमारे खेत में आता है किसान भाइयों, ये शुरुआत में हमारे खेत में वाइट कलर का ये भी आता है, छोटे छोटे बहुत होते हैं, उसके बाद ये बाद में बादामी कलर का हो जाता है। किसान भाइयों, ये हमारे पौधे की पत्तियों पर आकर के बैठता है। ये क्या करता है कि आप देखते होंगे कि आपके खेत में कभी-कभी ऐसा होता है कि देखते हैं कि पत्तियों में ऐसे धब्बे, फिलहाल इसमें धब्बे तो नहीं पड़े हैं दोस्तों, पत्तियों में धब्बे पड़ जाते हैं, बगल-बगल से हरा होगा और बीच-बीच में लगेगा कि जैसे किसी ने वाइट कलर का कोई पेंट लगा दिया हो, ऐसे धब्बे पड़ जाते हैं। तो क्या होता है, जो ये pyrilla जो कीट होता है दोस्तों, ये हमारी पत्तियों पर आके बैठेगा, वहाँ के रस को चूस लेता है। तो दोस्तों जब ये रस को चूस लेगा तो जाहिर सी बात है कि इसमें क्लोरोफिल की कमी हो जाएगी। तो जब क्लोरोफिल की कमी होगी तो ये जो पत्तियाँ होती हैं थोड़ी पीली पड़ने लगती हैं, पौधों का ग्रोथ कम हो जाता है। तो इस प्रकार से हमारे पौधे में ये सब दिक्कतें देखने को मिलती हैं जो pyrilla जो कीट होता है इनकी वजह से।
लेकिन दोस्तों
दोस्तों ये उतना नुकसान हमारे पौधे में नहीं पहुंचाता है जितना टॉप बोरर हमारे हमारे गन्ने के लिए घातक होता है। तो दोस्तों टॉप बोरर को अगर आपको कंट्रोल करना है तो इसके लिए आपको अपने खेत में जो डेढ़ सौ एम एल की कोराजन आती है इसका ड्रेंचिंग करिए। दोस्तों अब बात करते हैं कि जो pyrilla होता है इसको कैसे आपको कंट्रोल करना है। तो इसके लिए आप कीटनाशक का कोई नॉर्मल जो सस्ते कीटनाशक होते हैं इसका भी स्प्रे कर देंगे तो ये आपके खेत से भाग जाते हैं। इसके लिए आप इमिडाक्लोप्रिड या फिर किसान भाइयों थायोमिथोक्सम इनका भी स्प्रे लगा सकते हैं। अगर इनके डोज की बात करें दोस्तों तो प्रति एकड़ में आप 500 एम एल इसका छिड़काव करिए तो इससे भी आपके कीट भाग जाएंगे, ये सस्ते होते हैं। और किसान भाइयों ये थोड़े समय के लिए हमारे खेत में आते हैं, उसके बाद धीरे-धीरे खेत से चले भी जाते हैं। लेकिन अटैक अगर ज़्यादा हो रहा है, पौधों को नुकसान हो रहा है तो आप इन दवाओं का स्प्रे जरूर करें। दोस्तों वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और चैनल को साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूलें। किसान भाइयों अपने किसान भाइयों के साथ इस वीडियो को शेयर करते रहिएगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।